शूटिंग वाली बाल का हीरो चौधरी फैसल अदनान भट्टी जिन को आज कल संजू बाबा के नाम से भी दुनिया जानती है। फैसल अदनान भट्टी को बच्पन से शूटिंग वाली बाल का शौक था। और कम उम्र में ही राय नूर हयात खरल के साथ मिलकर अपना कलब बना लिया। तारीखी तोर मशूर थी और काफी हद तक हकीकत थी के जो खिलाडी निया रियास कलियार कलब। मैं शामिल होकर फिर अलग होता तो छोड़ने वाले। अक्सर खिलाडी अपनी गेम बरकरार नहीं रख सकते थे। लेकिन चौधरी फैसल अदनान भट्टी अपना कलब बना लेकिन उनका वो मकाम वो शोहरत वो गेम बरकरार नहीं रह सकी जो रियास कलियार कलब में शमूलियत से मिली थी और जब चौधरी फैसल अदनान भट्टी ने अपना कलब बनाया तो इस वक्त शूटिंग वाली बाल पर रियास कलियार कलब और फौजी यूनस कलब चेही ह कलब अपना वजूद बरकरार रख सके लेकिन फैसल अदनान भट्टी एक बालनद होसला इनसान थे इसलिए अपने कलब को सम्हाले रखा और आखिरकार माशकल हालाद से निकल गी चौधरी फैसल अदनान भट्टी एक बहुत बड़े डेफनसर और बहुत ही खूबसूरत सिटाइलिश प्लेयर होने के साथ साथ अकलमंद बहुसला और तेज तरीन कप्तान हैं मखालिफ टीमों की खामियों और कमजोरियों से फायदा उठाना कोई फैसल अदनान भट्टी से सीखे आज कल फैसल अदनान भट्टी का शामार सीनियर तरीन खिलाडियों में होता है और सरदार अख्तर खान बलोच सीनियर खिलाडी हैं लेकिन उनकी गेम में काफी फर्क आ गया है जबकि फैसल अदनान भट्टी आज भी पहले की तरह शूटिंग वाली बाल के शहजादे के तोर पर मशूर हैं और शायकीन में इंतहाई मकबूल और मरूफ हैं फैसल अदन का कावान नराहे फैसल अदनान भट्टी था जिसने जरा भी हिम्मत नहीं हारी अल्ला जिसको चाहे इस्जत दे इसके बाद नंबरदार चौधरी अब्दुल्रूफ लोना भट्टी कलब का हिस्सा बन गया और फुतोहात का सिलसला तूटने नहीं दिया चार जून दो हजार बाइस को सांट उन्वाली तहसील कोटली सतिया जिला रावल पिंडी में सपर चार टोर्नामेंट का फाइनल जीप कर साबित कर दिया के फैसल अदनान भट्टी कलब आज भी पाकिस्तान का सब से मजबूत तरीन कलब है अब अल्ला रब अलिज्जत से द्वागो हूं के चौधरी फैसल अदनान भट्टी को सहत व सलामती से रखे